भारत आ रहे एक जहाज पर शनिवार को लाल सागर में मिसाइल अटाक हुआ है इसकी जिम्मेदारी यमन के हूती विद्रोहियों ने ली है जहाज का नाम अंजो मेडा स्टार बताया गया है ये तेल लेकर भारत आ रहा था शिब के मास्टर ने जानकारी देते हुए बताया कि हमले में जहाज को मामूली नुकसान पहुचा है रिपोर्ट्स के मताबिक भारत आ रहे जहाज पर दो बार हमले हुए इस दौरान हूतियों ने कई मिसाइले दागी हाला कि पहले हमले में दागी गई मिसाइले जहाज पर ना गिब कर उसके नस्दीक समुद्र में गिवी दूसरे हमले में जहाज को नुकसान पहुचा लाल सागर में जहाज पर हमला कई दिनों की शान्ती के बाद अचानक हुआ है इससे पहले इस्राइल के साथ तनाफ के बीच इरान ने भारत आ रहे जहाज को हर्मुस पास से कबजे में ले लिया था इरान ने कहा था कि वो बिना मंजूरी उनकी समुद्री सीमा में घुसा था जहाज के क्रू मेंबर्स में 17 भारतिय और 2 पाकिस्तानी भी थे इरान ने पाकिस्तान के दो नागरिकों और भारत की एक महिला करू मेंबर को छोड़ दिया जबकि बाकी 16 भारतिय अभी भी इरान की कैद में है